प्रत्यय प्रकरण हमारा चल रहा है और आज ये प्रत्यय प्रकरण की तीसरी कक्षा है। पूर्व की दो कक्षाओं में यथासंभव प्रत्यय प्रकरण से संबंधित विभिन्न तथ्यों का उद्घाटन जितना आपके लिए आवश्यक था उतना मैंने आपके सामने किया। आज हम फिर से एक बार प्रत्यय प्रकरण की तरफ ही चलेंगे, प्रयास करेंगे कि आज इसको समाप्त करें इस प्रकरण को और बाकी आप अभ्यास करें। एक तो कोशिश कीजिएगा कि जो मैं यहाँ पर लिखता हूँ वो आप लोग मेरे साथ साथ लिख लें, ये ध्यान रखिएगा, क्योंकि पुस्तकों में इन चीज़ों को लेकर के थोड़े नियमों में विप्रतिपत्ति है, कुछ उलझाव है, कुछ संदेह है, तो वो आप जो हैं यहीं पर आप क्लियर कर सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा। कल मैं ये बात कर रहा था सात प्रत्ययों की, और जिसमें मैंने आपको ई ई बता दिया था। मैंने आपको ये बताया था जो कि बहुत महत्वपूर्ण था, और वो ये था कि ई प्रत्यय का प्रयोग सामान्यतया पुल्लिंग शब्दों के साथ में होता है और ई प्रत्यय का प्रयोग सामान्यतया स्त्रीलिंग के साथ में होता है। ये सामान्यतया क्यों बोल रहा हूं? सामान्यतः बोलने का मेरा जो उद्देश्य है वो यह है कि जैसे भाववाचक शब्द है जान, अब जान में हमने ई लगा दिया तो शब्द क्या बन गया? जानी बना। और इधर हमने पर्वत में कल सीखा था कि पर्वत में जब मैं ई जोड़ता हूं तब क्या बनता है? पार्वती बनता है। द्रुपद में जोड़ता हूं तो द्रौपदी बनता है। मगध में जोड़ता हूं तो मागधी बनता है, और मिथिला में जोड़ता हूं तो मैथिली बनता है, और जनक में जोड़ता हूं तो जानकी बनता है। तो यहां पर भी दीर्घ ई है और जानी में भी दीर्घ ई है। और मैं यहां पर आपको यह बता रहा हूं कि ई प्रत्यय का प्रयोग स्त्रीलिंग के साथ होता है। तो मेरा मतलब यह है कि ई प्रत्यय का प्रयोग स्त्रीवाचक शब्दों के साथ होता है, लेकिन वो स्त्री का बोध कराए, वो स्त्री का बोध कराए। यदि जानी शब्द में आपसे पूछता हूं क्या है, कल मैंने आपको दो चीजें बहुत भली भांति समझाई थी। हमारी भाषा में दो प्रकार के शब्द होते हैं, एक तो विशेषणवाचक शब्द और एक भाववाचक शब्द। यदि मैं आपसे पूछूं कि जान क्या है तो आपका उत्तर क्या होगा, बोलिए सभी लोग।
भाववाचक, क्योंकि भाववाचक शब्दों की पहचान यह है कि वो किसी भी वस्तु के साथ नहीं जुड़ सकते। और कल मैंने आपको एक उदाहरण बताया था कि वहां पर आपके हाथ में, परीक्षा में आपके हाथ में पेन होता है, लेखनी होती है। इस लेखनी को फल बना सकते हो, इस लेखनी को पुरुष बना सकते हो, इसको संत बना सकते हो, इसको तलवार बना सकते हो, ऊंट, इसको ऊंट बना सकते हो, इसको गाय, घोड़ा या कुछ और बना सकते हो, पर्वत बना सकते हो। और इमेजिन और कल्पना आपकी यह होनी चाहिए कि इसके साथ में कौन सा शब्द जुड़ रहा है। तो ये जानी जो शब्द हुआ, यह शब्द पुल्लिंग हुआ और विशेषण हुआ। अब हमें एक इससे पहले एक हम आगे बढ़े उससे पहले एक प्रत्यय होता है इनी। कौन सा प्रत्यय बोलो? इनी। इन्हीं प्रत्यय के विषय में हमें चर्चा करनी चाहिए। हालांकि मैं अप्रत्यय के विषय में आज चर्चा करने वाला हूं जो कि बहुत महत्वपूर्ण है, लेकिन उससे पहले हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि हिंदी में हम जैसा कि जानते हैं, एक तो पुल्लिंग होता है, एक स्त्रीलिंग होता है। पुल्लिंग शब्दों का निर्माण सदैव मूल शब्द के साथ प्रत्यय जोड़ करके किया जाता है, जबकि स्त्रीवाचक शब्दों का प्रयोग सदैव ही पुल्लिंगवाचक शब्द के साथ प्रत्यय जोड़ करके किया जाता है। तो ये स्त्रीवाचक प्रत्यय कौन कौन से हैं? यदि मैं ऐसी इसकी बात करूं कि ये कौन कौन से प्रत्यय हैं, तो एक तो ध्यान रखिएगा आ, एक है ईका, एक है आयन, एक है ईया, एक है वती, एक है मती, एक है दा, एक है वंती और एक है इन। ये महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रत्यय हैं। और इसके साथ में अभी जो यहां पर मैं बात कर रहा हूं कि जो ये ई है ये स्त्रीवाचक है, और ये ई किसमें, जैसे पार्वती, द्रौपदी, मागधी, मैथिली और जानकी। लेकिन यह ह्रस्व ई जिसके अंदर याद कीजिएगा, मैंने आपको छह सात शब्द बताए होंगे। एक तो बताया था दाशरथी, याद होगा। एक मैंने शब्द बताया होगा आपको मारुति। ये बहुत महत्वपूर्ण शब्द है, ये ध्यान रखिएगा। और इसी प्रकार से परीक्षाओं में हजारों बार पूछा गया है वाल्मीकि शब्द कैसे लिखते हैं। वाल्मीकि, पाणिनि, दाशरथी, इस प्रकार के जो शब्द हैं उनको हमें विशेष रूप से, सारथी शब्द बहुत महत्वपूर्ण शब्द है, सारथी। इन सभी शब्दों में कौन सा प्रत्यय लगा बोलो? ई प्रत्यय लगा। और इन शब्दों में कौन सा लगा? ई प्रत्यय लगा, ये स्त्रीवाचक ई प्रत्यय। लेकिन मैं जब यहां पर कहता हूं कि जान और ई से जानी बनता है और ये जानी जो शब्द है ये पुल्लिंग शब्द है, तो मैंने जो आपको यह बात बताई कि ई मानी दीर्घ ई प्रत्यय का प्रयोग स्त्रीवाचक शब्दों में होता है, इसको मैंने ही खंडित कर दिया।
तो कहीं संदेह उत्पन्न नहीं हो जाएगी। इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि भाववाचक शब्दों से पुरुषवाचक शब्द बनाने के लिए हमें ई प्रत्यय का भी प्रयोग करना पड़ता है। और जान में जब ई जुड़ेगा तो जानी बनेगा, और ये जो जानी है इस जानी में इनी जुड़ता है और इनी जोड़ने से ये जो शब्द बनता है वो शब्द बनता है जानिनी। जान वाला है जो उसको हम जानी कहते हैं और जान वाली है जो उसको हम जानी नहीं कहते हैं। तो यदि लिखिएगा, यदि पुरुषवाचक शब्दों में पुरुषवाचक शब्दों के साथ ई प्रत्यय जुड़ा हो तो स्त्रीवाचक की विवक्षा में, स्त्रीवाचक शब्दों के निर्माण में हमें इनी प्रत्यय का प्रयोग करना चाहिए। यह बहुत ही महत्वपूर्ण बात है, बहुत ही महत्वपूर्ण बात है कि यदि पुरुषवाचक शब्दों के साथ ई प्रत्यय का प्रयोग कर लिया हमने और उस ईकारांत मानी दीर्घ ईकारांत जो शब्द हैं जिसके अंत में ई आ रहा है, ऐसे शब्दों से यदि हमें स्त्रीवाचक शब्द की मीमांसा है, स्त्रीवाचक शब्द की आकांक्षा है, स्त्रीवाचक शब्दों का निर्माण हमें करना है, तो ऐसे ई वाले के साथ में हमें यह ध्यान रखना पड़ेगा कि हमें यहां पर ई के साथ में इन्हीं प्रत्यय का प्रयोग करना पड़ेगा, ये ध्यान रखिएगा। और तभी मैंने कहा कि जानी ये जो शब्द था ये पुरुषवाचक शब्द था, इसके साथ में ई प्रत्यय जुड़ा था। मैंने जब इसको स्त्रीवाचक बनाया तब इसको जानी नहीं, इस प्रकार इन्हीं प्रत्यय का प्रयोग किया। बहुत बार यदि मैं आप सभी से जो भी इस कक्षा को सुन रहे हैं उन सभी को एक शब्द लिखना है, लिखिएगा आज्ञाकारिणी, जिसको आप आज्ञाकारिणी कहते हो, आज्ञाकारिणी, हितकारिणी, दो शब्दों को लिखिएगा। एक तो आज्ञाकारिणी लिखे, एक हितकारिणी लिखे। कि सामान्यतया मैं देखता हूं कि विद्यार्थी ये जचा जचा करके देखते हैं कि आज्ञाकारिणी ऐसे ठीक लग रहा है या आज्ञाकारिणी जो है वो ऐसे ठीक लग रहा है, कैसे ठीक लग रहा है।
तो हमें यह ध्यान रखना चाहिए कि शब्द को जचाने से काम नहीं चलता। शब्द में व्याकरण काम करता है, दृष्टि नहीं। हां, वो व्याकरणात्मक दृष्टि हो वो अलग बात है। तो यहां पर हमें पता है कि यहां पर इनी प्रत्यय जुड़ेगा, इनी प्रत्यय जुड़ेगा तो री छोटा हो जाएगा। और ये जो इनी था, इसमें ये जो न देख रहे हो आप, इस न का ण बन जाता है और ये इनी बन जाता है। संधि पहले मैं पढ़ा चुका हूं, जिसमें मैंने एक नियम बताया था कि यदि किसी भी अखंड शब्द में री, र और श का प्रयोग होगा और उसके बाद में न आता है तो न किसमें चेंज हो जाता है, न में चेंज हो जाता है। चलिए मैं कुछ शब्द लेता हूं, कुछ शब्द लेता हूं, देखिएगा। ये जैसा कि मैंने बताया कि यदि पुल्लिंग वाचक ई हो तो स्त्री बनाने के लिए इन्हीं का प्रयोग करते हैं और इन्हीं का इनी बन जाता है। क्या बन जाता है? सदैव नहीं, जहां पर र आता है, जहां पर र आता है, री आता है और श आता है। जैसे अब जैसे मैंने एक शब्द लिया योग, ये आज की कक्षा बहुत महत्वपूर्ण है। मैं थोड़ा सा आप आगे आपको क्लिष्टता की तरफ लेके जा रहा हूं। ये योग शब्द को हिंदी में मूल शब्द माना जाता है। इसी प्रकार भोग शब्द को भी मूल शब्द माना जाता है। इसी प्रकार रोग शब्द को भी मूल शब्द माना जाता है। इस प्रकार के और भी शब्दों का निर्माण आप कर सकते हो। लेकिन यदि आप कोई पुराने प्रश्न पत्र उठा के देखोगे तो कदाचित मुझे ध्यान आ रहा है कि किसी परीक्षा में यह प्रश्न पूछा गया कि योग शब्द में कौन सा प्रत्यय है। देखो मैं कुछ मिक्स करते हुए पढ़ा रहा हूं, तो आपका उत्तर क्या होगा? क्या योग शब्द में कोई प्रत्यय है? एक तरफ तो हम योग शब्द को मूल शब्द मान रहे हैं और दूसरी तरफ हम ये पूछ रहे हैं कि योग शब्द में प्रत्यय कौन सा है, और प्रत्यय तो मूल शब्द में जुड़ता है। जब मूल शब्द ही है तो फिर प्रत्यय कहां से लगा? जो निहायती हिंदी के लोग हैं, विशुद्ध हिंदी के लोग हैं, उनको ये बात समझ नहीं आती कि आखिर ये हुआ कैसे। देखो यहां पर एक शब्द था जिसको हमें, हमने एक शब्द होता है युज। क्या होता है बोलो? संस्कृत में एक धातु है जिसको हम बोलते हैं युज। ये युज रूपी बीज था, इसी बीज पर जब हमने युज के साथ में अप्रत्यय जोड़ा तो य में जो उ था उसका तो ओ बन गया, तो यो बन गया, और ज का ग बन गया, क्योंकि ज जो है वो च छ ज तीसरा वर्ण है च वर्ग का, और च वर्ग का तीसरा वर्ण क वर्ग का तीसरा वर्ण बन गया क ख ग, तो ज के स्थान पर घ हो गया और शब्द क्या बन गया? योग। अब इस शब्द की आत्मा भी यही है। योग का मतलब क्या है? जोड़ना। और जोड़ने का जो तरीका है उसी युज से युक्ति शब्द बनता है। क्या शब्द बनता है? और उसी युक्ति से यौक्तिक शब्द बनता है। उसी, इसी युज में जब हमने अ जोड़ा तो योग बना, और भुज मनी खाना, खाने में हमने अ जोड़ा तो भोग बना, और रुज मनी रोग, रोग में हमने अ जोड़ा तो रोग बना। तो कहने का हमारा तात्पर्य यह है कि हिंदी में अ एक ऐसा प्रत्यय है जिसका प्रयोग हम किसी भी शब्द के साथ कर सकते हैं। जब शब्दों की खान से शब्द निर्माण की प्रक्रिया में शब्द जन्म होने लगा शब्दों का, तो ये शब्द तो निकला था पट, लेकिन पट के साथ में हमने अ जोड़ करके इसको वाक्य में प्रयोग के योग्य बना लिया तो शब्द पाठ बन गया। अब कोई परीक्षक आपसे पूछता है कि पाठ में कौन सा प्रत्यय है, आपका उत्तर होना चाहिए कि साहब अप्रत्यय है। कौन सा प्रत्यय है? याद रखिए, अप्रत्यय का शेष कुछ भी नहीं रहता, केवल आंतरिक परिवर्तन होता है। अब पाठ में आपको कहीं भी अ दिखाई नहीं दे रहा होगा, इसलिए अप्रत्यय को शून्य लिखा जाता है। क्या लिखा जाता है? <clears throat> जहां पर आपको कोई प्रत्यय समझ नहीं आए, यदि परीक्षा में पूछा गया है कौन सा प्रत्यय, विकल्प में अ है, उस शब्द में आपको समझ में नहीं आ रहा कि कौन सा प्रत्यय, तो अ कर लेना। लेकिन आपको यदि छोटी सी चीज ही, कोई सही चीज ही समझ नहीं आए तो उसमें मेरी कोई गारंटी नहीं है। आप कह दो साहब हमें तो समझ नहीं आया था, आपने कहा अ भर लेना, भर दिया। लेकिन जहां पर शब्द में कोई स्पष्ट रूप से, मेरे प्रत्येक शब्द को आप ध्यान से सुनिएगा, जहां पर किसी शब्द में स्पष्ट रूप से कोई प्रत्यय दिखाई नहीं दे रहा है, वहां पर हमें अप्रत्यय का प्रयोग कर लेना चाहिए। अब वापस मैं अ के बाद में, अ, अ पर थोड़ी देर बाद में आऊंगा। मैंने ये कहा कि युज था, युज में हमने अ जोड़ा योग बना, भुज में हमने अ जोड़ा भोग बना, रुज में हमने अ जोड़ा रोग बना। अब ये योग, भोग और रोग, ये कई से शब्द है, भाववाचक शब्द है। कहना नहीं होगा कि कल जैसा मैंने बताया था, मैं ऐसा नहीं कह सकता कि मेरे पास एक योग पेन है, कह सकता हूं क्या? लेकिन मैं योग में जब ई जोड़ूंगा तो शब्द क्या बनेगा? बोलो योगी बनेगा। क्या बनेगा? योगी बनेगा। क्या बनेगा?
अब सवाल यह है कि यह हिंदी की प्रक्रिया है। संस्कृत में योगी शब्द नहीं, योगिन मूल शब्द होता है। क्या होता है? और इसीलिए संधि प्रकरण को याद कीजिएगा, जिसने ढंग ढंग से सुना था उसको पता होगा कि योगी राज और योगीश्वर दो शब्द मैंने आपको बताए थे, जहां पर न लोप व्यंजन संधि बताई थी, ध्यान होगा आपको लोगों को। तो वहां पर योगिन शब्द होता है। क्या होता है बोलो? योगिन शब्द होता है। और योगिन शब्द का प्रथमा विभक्ति एक वचन में योगी, योगिनौ, योगिना ऐ से रूप चलते हैं। लेकिन हिंदी में हमने इस योगी को पकड़ा तो इसको हमें ऐसे ही बनाना पड़ेगा। योग में जब ई जुड़ेगा तब हमें, क्योंकि हमारे पास एक शब्द है योगेश्वर, और योगेश्वर शब्द की व्युत्पत्ति जो है उसको हम करते हैं योग धन ईश्वर। बोलो करते कि नहीं करते? महर्षि पतंजलि प्रवर्तित जो दर्शन है उसका नाम क्या है? योग दर्शन है। क्या नाम है? और योगश्चित प्रतिनिरोध, योग से चित्त वृत्तियों का निरोध होता है यदि करोगे तो। अब ये चित्त वृत्तियां, ये दर्शन का विषय है, उस पर हमें अभी नहीं जाना चाहिए। तो योग शब्द से हमने ई जोड़ा तो शब्द क्या हुआ? योगी। अब योगी का मतलब क्या हुआ? ये विशेषणवाचक शब्द बन गया। इधर बैठ जाइए फटाफट। यह जो योगी शब्द है, इस योगी शब्द में जब योगी शब्द का जब विश्लेषण करूं तो ये योगी जो शब्द है ये विशेषण है। क्या है बोलो? लेकिन ये विशेषण है किसका? पुल्लिंग का या स्त्रीलिंग का? एक पुरुष जा रहा है, मैं उसको कह सकता हूं कि योगी जा रहा है, लेकिन एक महिला कभी योगी नहीं हो सकती। महिला यदि है, स्त्री यदि है, तो उसके लिए हमें उसका विशेषण प्रयुक्त अलग करना पड़ेगा। लेकिन हमारी समस्या का क्या है? जहां पर हम जानते हैं उसको हम मान लेते हैं, जिसको नहीं नहीं जान सकते, जहां तक हमारे मस्तिष्क की परिधि नहीं होती, जहां तक मस्तिष्क के हमारे घोड़े नहीं दौड़ते, हमें लगता है कि ये तो दोनों में समान आना चाहिए। ऐसा नहीं है। यदि आप यह कहते हो कि वह योगी स्त्री जा रही है तो आप पूरी तरह से गलत हैं। नोट कीजिएगा, यह ठीक उतनी ही बड़ी गलती है जैसे मैं मेरी माता को पिता कह दूं। यह उतनी बड़ी गलती है जैसे मैं गाय को बैल कह दूं। यह उतनी ही बड़ी गलती है जैसे मैं नारी को नर कह दूं। यह उतनी बड़ी गलती है जैसे मैं किसी महिला को विद्वान कह दूं। क्या कोई महिला विद्वान हो सकती है? क्योंकि वहां पे हम जान रहे हैं, लेकिन जहां पर जानते नहीं हैं वहां पर हम उसको मानते भी नहीं है। तो योगी में जब इनी प्रत्यय जुड़ेगा, ये ई ह्रस्व है, ये ई। अब याद करो मेरे नियम को, मैंने आपको कहा था कि प्रत्यय जोड़ते वक्त मूल शब्द के अंतिम वर्ण को स्वर रहित कर लेते हैं। बोलो हाँ या ना? तो योगी में फिर मैं इसको योग, योगी में से ई हटा करके ये ग ऐसा हो जाएगा और इनी वाला ई इसमें जुड़ जाएगा, तो शब्द में गी में ह्रस्व ई और नी बड़ा है, और यहां पर नी का नी रहा क्योंकि शब्द में री, रा और श का प्रयोग नहीं है, इसलिए योगिनी शब्द का प्रयोग होना चाहिए। हम में से कितने इस सृष्टि में भगवान ने दो प्रकार की जातियां बनाई हिंदी के हिसाब से, संस्कृत के हिसाब से तीन तीन तरह की जातियां, क्योंकि हिंदी में लिंग का निर्धारण व्यवहार से होता है और संस्कृत में लिंग का निर्धारण प्रत्ययों से होता है। हमारे यहां हिंदी में आत्मा शब्द जो है वो पुल्लिंग है, लेकिन संस्कृत में आ, आत्मा शब्द हिंदी में स्त्रीलिंग है, लेकिन संस्कृत में वो पुल्लिंग है। आप कहते हुए सुनते होंगे कि उसकी आत्मा बहुत अच्छी है, पवित्र आत्मा है उसकी, सुनते होंगे। लेकिन जब परमात्मा लगा देते हैं हिंदी में, परम जोड़ देते हैं, तो वो फिर पुरुष बन जाता है। ये खैर हिंदी की अपनी व्यवस्था है जो व्यवहार से लिंग का निर्धारण करती है। हमारे यहां पर हिंदी में संधि, आधि, व्याधि, विधि, उपाधि इत्यादि, समाधि इत्यादि शब्द स्त्रीलिंग में है, लेकिन हिंद संस्कृत में ये सारे के सारे शब्द पुल्लिंग है, क्योंकि वहां पर की प्रत्यय से निष्पन्न है और की प्रत्यय से निष्पन्न जो शब्द होंगे वो सारे के सारे किसमें होते हैं, इस, पुल्लिंग में होते हैं। लेकिन हिंदी की लिंग व्यवस्था जो है वो प्रत्ययों पर डिपेंड नहीं है, ये तो व्यवहार में है। हमने आत्मा को कभी जो है वो अच्छा कहा ही नहीं, अच्छी का है। आत्मा अच्छा है हिंदी में जचता भी नहीं है, तो जचना भी कोई चीज होता है। भाषा जो है वो हमारे स्पंदन में होनी चाहिए। अब वो स्पंदित हमें जो है वो उसी रूप में करते हैं। हालांकि अभी तक हमें हम ये निर्णय नहीं कर पाए कि दही खट्टा होता है कि खट्टी होती है। और कुछ कुछ लिंगों लिंग का निर्धारण के विषय में क्षेत्र का भी बड़ा प्रभाव है, ये अलग विषय है, कभी लिंग की बात करेंगे यदि मौका मिला तो तब उस उस दिन बात करेंगे। ये बड़ी जो है प्रश्न आह्लादित करने वाली व्यवस्था है, हिंदी की अलग व्यवस्था है थोड़ी सी। लेकिन सामान्य दैनंदिन जीवन में आप यह कहते हुए पाए जाते हैं कि वह योगी हैं, वो महिला बहुत ज्ञानी है, तो हमें महिला को जानी नहीं बनाना है, उसको जानी नहीं बनाना है। इसी प्रकार से भोग में ई जुड़ेगा तो शब्द क्या बनेगा? भोगी बनेगा। क्या बनेगा? भोगी। यद्यपि इसका भोगी का मूल शब्द भोगिन है, और जब इसकी अन्य पद के साथ जब संधि करते हैं तब संधि और समास में भोगीराज पंड्या में घी छोटा ही आएगा, ये ध्यान रखिएगा। अब ये भोगी जो शब्द है वो विशेषण हुआ किसका? पुरुष का। और भोगी में जब हमने इन्हीं प्रत्यय जोड़ दिया तो ये भोगी नहीं होगा, ये हमारे व्यवहार में आ जाना चाहिए। कोई भी महिला भोगी नहीं हो सकती, रोगी नहीं हो सकती। अब यहां पर रोग में ई जुड़ेगा तो देखिएगा ये शब्द रोगी बना और इकारांत होने के कारण इनी जोड़ दोगे तो यहां इस र के प्रभाव के कारण ये रोगी नहीं लिखोगे तो गलत हो जाएगा, इसलिए लिखना क्या चाहिए बोलो? रोगिणी। <coughs> ये महिला या तो रुग्ण है बोल दो, जहां पे अपने अज्ञान को छपा छिपाना हो, अपनी अजानता को छिपाना हो, वहां पर भाववाचक शब्दों का प्रयोग कर दीजिएगा, वो न्यूट्रल हो जाते हैं लिंग की दृष्टि से। लेकिन रोगी महिला है तो गड़बड़ हो जाएगा, वहां पर रोगिणी कहना चाहिए या तो रुग्ण कहें। अब इसी प्रकार के एक शब्द जैसे हितकर शब्द है, ये हितकर क्या है? हित अलग शब्द था और क्री से कर बन गया। हितकर में जब मैं ई जोड़ूंगा तब बोलो शब्द क्या बना? हितकारी बना। और हितकारी जो है वह पुल्लिंग का शब्द है। इस हितकारी में यदि मुझे इस, इसकी स्त्रीलिंग सब स्त्रीलिंग जोड़ना हो तो यह शब्द बनेगा हितकारिणी। याद कीजिएगा स्वतंत्रता संग्राम में एक सभा थी, उसका नाम था हितकारिणी। जैसे एक गाड़ी है उसका नाम है बालवाही। क्या है बोलो? बालकों को वहन करने वाला। लेकिन क्योंकि बस शब्द हिंदी में स्त्रीलिंग में चलती है, यदि यान होता, बड़ी सूक्ष्म बात है, सुनना सुनने की कोशिश करना। हालांकि गाड़ी चलाने वाले उसके ऊपर कुछ भी लगे, वो ढंग से हिंदी नहीं पढ़े इसीलिए गाड़ी चला रहे हैं। लेकिन बालवाही मानी बालकों को वहन करने वाला, और बालवाही मानी बस है वो जो बालकों को वहन करती है, ऐसी बस। तो इन्हीं प्रत्यय जोड़ करके आप गली गली में सुबह देखते होंगे बाल वाहिनियां चलती है। बोलो हाँ या ना? तो शब्द क्या बनता है? बाल वाहिनी। क्या बनता है? हालांकि एक शब्द इससे अलग है, इससे कोई संदर्भ नहीं है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि एक शब्द है कार्यवाही। यह कार्यवाही शब्द जिस अर्थ में, जिस संदर्भ में जिस आशय में इस शब्द का प्रयोग हिंदुस्तानी करते हैं वो गलत है। ये कार्यवाही का मतलब तो है कार्य को वहन करने वाला, जैसे बालवाही बालों बालकों को वहन करने वाला। वह शब्द जो है उसका मतलब होता है वहन करना, विवाह विशेष रूप से वहन करना, और विवाही विशेष रूप से वहन करने वाला, और विवाहिनी विशेष रूप से वहन करने वाली। लेकिन कुछ शब्द ऐसे हैं जो केवल शब्दकोश की शोभा को बढ़ाते हैं, आजकल हमारे दैनंदिन जीवन से वो दूर हो गए हैं, उन शब्दों को हमने दूर कर दिया। अब ये कार्यवाही जो शब्द है इसका मतलब है, बोलो क्या हुआ, कार्य को वहन करने वाला। यदि मैंने ये कहा कि पुलिस उस पर कार्यवाही कर रही है तो मतलब कार्य का वहन कर रही है क्या वो? तो ये शब्द होना चाहिए, बोलो क्या, इस शब्द का एक शब्द है कार्रवाई, क्या है बोलो, ध्यान रखिएगा कार्यवाही अलग शब्द है। देश के तमाम मुख्यमंत्रियों की आज एक सभा हुई और सभा में लिए गए निर्णयों पर आगे कार्यवाही की जाएगी, मानी कार्य को वहन की जाएगा, और कार्य कार्रवाई की जाएगी मानी उस पर अमल किया जाएगा, एक्शन किया जाएगा। कितना गलत लिखते हैं अपन शब्द। जैसा कुछ शब्द ऐसे हो गए हैं हमारे कि उसको हमें लगता है कि ये तो अशुद्ध हो ही नहीं सकते। जैसे एक शब्द हम और बहुत गलत लिखते हैं, ऐसे बहुत सारे शब्द है खैर। जैसे शब्द होता है उपयुक्त विषय में, हम क्या लिखते हैं बोलो, उपरोक्त, क्या लिखते हैं? तो जैसे उपयुक्त सही है वैसे ही कार्रवाई सही है। उपरोक्त कोई शब्द ही नहीं होता, लेकिन हम उसका प्रचलन कर रहे हैं। अब देखो, अब ये बालवाही था, बालवाहिनी बना। इसी प्रकार से एक शब्द और लेता हूं, हितकर से बना दिया क्या, हितकारिणी, ओके। इसी तरह से एक शब्द है आझा कर, और आझा कर से ई जोड़ करके आझाकारी बनेगा, और इसमें इनी जोड़ोगे तो इस र के प्रभाव के कारण न का ण हो जाएगा, और शब्द क्या बनेगा बोलो, आझाकारिणी। क्या बनेगा बोलो, आझाकारिणी। एक उपसर्ग है, सम उपसर्ग है, तोष मूल शब्द है, संधि करके अनुस्वार संधि करके संतोष बनेगा, भाववाचक शब्द ही है, संतोषी बनेगा, पुरुषवाचक शब्द है, पुरुष का विशेषण है, स्त्रीलिंग में इन्हीं प्रत्यय का प्रयोग होकर के शब्द होना चाहिए संतोषिणी। क्या होना चाहिए बोलो, लेकिन हम संतोषी को माता कहते हैं। व्याकरण की दृष्टि से देखो तो संतोषी पिता है फिर, ये ध्यान रखो, क्योंकि एक शब्द होता है हितैषी और हितैषिणी, वह स्त्री उसकी हितैषिणी है, हितैषी नहीं होता, हितैषी पुरुष हो सकता है। तो ऐसे बहुत सारे शब्द हैं। मान से क्या बनेगा बोलो? मान शब्द है, मान से मानी बनेगा, मान वाला, और इन्हीं जोड़ करके शब्द क्या बनाओगे बोलो? मानिनी। क्या बनेगा? तो ये इन्हीं स्त्रीवाचक, आज हमारा जो क्लास का जो बिंदु है वह है स्त्रीवाचक प्रत्यय। स्त्रीवाचक प्रत्ययों का प्रयोग हमें कैसे करना चाहिए, इसके लिए मैंने आपको देखो इन्हीं प्रत्यय का जो है प्रयोग बता दिया है, इन्हीं का बता दिया है मैंने, ई जहां पर जुड़ेगा उसका बता दिया है। अब मैं लेता हूं आ प्रत्यय को। आ प्रत्यय सबसे सरल है, समझाने की जरूरत ही नहीं है। अब जैसे हमने एक शब्द लिया चित्र, और चित्र में हमने आ जोड़ दिया तो ये शब्द क्या बना बोलो? चित्रा बना। अनुज शब्द था और अनुज के साथ में हमने आ जोड़ दिया तो शब्द क्या बना? अनुजा। अग्रज शब्द था, अग्रमूल शब्द था और ज इसमें प्रत्यय है। अग्रमणि आगे, अनुमणि पीछे। यदि किसी भी शब्द के आगे ज आ जाए अंत में तो इसका अर्थ होता है जन्म लेना। ग आ जाए तो उसका अर्थ होता है गमन करना। ल आ जाए तो उसका अर्थ होता है लेना। द आ जाए तो उसका मतलब होता है देना, सुखद सुख देने वाला। अब ये अग्रज में हमने ये ध्यान रखना है कि अग्रज में आ जोड़ा है, जब अग्रज में प्रत्यय पूछे तो ज है, लेकिन अग्रजा में पूछे तो ये जा मत करना, आ करना। और इसका कारण यह है कि कोई भी स्त्रीवाचक शब्द का निर्माण पुरुषवाचक शब्दों में प्रत्यय जोड़ने से होता है। ये बात गिन के गांठ मान लेनी चाहिए।